Hello friends, welcome to our YouTube channel Pharma Wins. दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही important MCQ question answer. MCQ मतलब multiple choice question answer, जो कि है Cosmetic Science और कॉस्मेस्यूटिकल सब्जेक्ट से रिलेटेड। दोस्तों अगर इससे पहले वाला वीडियो आपने हमारा नहीं देखा है तो आप जो है ऊपर ये जो लिंक आ रही है कोने में, यहाँ पर आई बटन में, इस पर क्लिक करके आप पिछला वीडियो देख सकते हैं, या फिर यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक आपको दे दे रहा हूँ, यहाँ पर भी क्लिक करके आप वो वीडियो देख पाएंगे। तो दोस्तों उसमें मैंने कवर किया था इससे पिछले वाले MCQ में 1 से लेके 20 क्वेश्चन तक उसमें जो है कवर किए थे, तो वो आप देख लीजिएगा। इस वीडियो को फिलहाल अभी देख लीजिए और इस वीडियो में मैं 21 से लेके 35 तक क्वेश्चंस जो है क्वेश्चन आंसर कवर करने वाला हूँ विद एक्सप्लेनेशन। जहाँ पर भी जिस क्वेश्चन में जो कॉन्सेप्ट होगा वो भी मैं समझाते चले जाऊंगा। तो इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लास्ट तक पूरा ज़रूर देखिएगा, बीच में स्किप मत करना, तो आपको ये क्वेश्चन जो है वो समझ में भी आ जाएगा और आपके एग्जाम के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो आगे बढ़ते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो। क्वेश्चन नंबर 21 डिस्कस करते हैं। तो जो अपना 21 जो क्वेश्चन है ये क्या है, एग्जाम्पल ऑफ ह्यूमेक्टेंट। इसमें पूछा गया है कि इनमें से ह्यूमेक्टेंट का एग्जाम्पल कौन है। Option A diethylene glycol, option B triethylene glycol, polyethylene glycol या फिर ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है, आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे लेकिन जो नहीं जानते उनको मैं बता दूं कि ह्यूमेक्टेंट होते क्या हैं। दोस्तों जो ह्यूमेक्टेंट होते हैं उनका काम होता है मॉइस्चर को बनाए रखना। ये जिस भी प्रोडक्ट में यूज़ किए जाते हैं, जैसे कॉस्मेटिक्स में भी ह्यूमेक्टेंट्स का यूज़ होता है, इसके अलावा जो है मेडिसिन में भी इनका यूज़ होता है। तो कई अलग-अलग प्रोडक्ट्स में इनका यूज़ होता है, cosmetic, medicine, pesticides, food materials, तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जहां पर इनका यूज़ होता है। अब ये काम क्या करते हैं दोस्तों, इनका काम होता है मॉइस्चर को जो है वो बनाए रखना। मतलब ये कैसे होते हैं, ये इनका जो नेचर होता है वो होता है हाइग्रोस्कोपिक, और ये प्रिजर्व या रिटेन क्या करते हैं मॉइस्चर को, जिससे प्रिपरेशन जो है वो सूखती नहीं है, ड्राई नहीं होती है और उसमें मॉइस्चर बना रहता है। तो दोस्तों ये बात आपको समझ आ गई होगी। अब हम लोग बात करते हैं कि इसका जो है करेक्ट आंसर क्या है, ह्यूमेक्टेंट इनमें से कौन सा है। तो दोस्तों ये सभी जो है वो ह्यूमेक्टेंट हैं, यहाँ पर ये सभी एग्जाम्पल ह्यूमेक्टेंट के ही हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा all of the above. Diethylene glycol, triethylene glycol और पॉलीइथिलीन ग्लाइकॉल, ये सभी जो है वो ह्यूमेक्टेंट्स ही होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, और ये क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है following is not the synthetic humectant, इनमें से सिंथेटिक ह्यूमेक्टेंट कौन सा नहीं है। तो दोस्तों इनमें से देखिए ये ब्यूटाइलिन ग्लाइकॉल, टैल्क, यूरिया और ग्लिसरीन, तो इनमें से जो सिंथेटिक ह्यूमेक्टेंट नहीं है वो है टैल्क, बाकी सभी सिंथेटिक ह्यूमेक्टेंट होते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। ये क्वेश्चन जो है the optimal preservation should have this attribute. तो प्रिजर्वेटिव या प्रिजर्वेशन से रिलेटेड है, तो प्रिजर्वेटिव के बारे में है। ऑप्टिमल प्रिजर्वेटिव में ये सभी चीज़ें क्या-क्या होनी चाहिए ये पूछा गया है। क्या वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एक्टिविटी उसमें होनी चाहिए, या फिर effective over the anticipated shelf life, be affected over a wide pH range, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो है all of the above, option D, क्योंकि ये सभी क्वालिटीज एक अच्छे प्रिजर्वेटिव में होनी चाहिए। प्रिजर्वेटिव दोस्तों क्या होता है? प्रिजर्वेटिव वो सब्सटेंस या वो एजेंट्स होते हैं जो किसी भी प्रोडक्ट को जो है वो प्रोटेक्ट करके रखते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, ठीक है। तो अब वो जो कैसे होने चाहिए, एक तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम होने चाहिए, जो इफेक्टिव होना चाहिए, शेल्फ लाइफ से भी जो है वो लगभग ज़्यादा तक उसकी जो शेल्फ लाइफ होती है उसको पूरा कवर करें। फिर इसके अलावा वो वाइड पीएच रेंज पर भी इफेक्टिव होने चाहिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो क्या है, ऑप्शन डी, ये वाला ऑल ऑफ the above. तो ये सारी क्वालिटीज होनी चाहिए एक अच्छे प्रिजर्वेटिव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है following is not the preservative, question number 24। इनमें से कौन सा जो है वो प्रिजर्वेटिव नहीं है। एग्जाम्पल यहाँ पर, एग्जाम्पल क्या ऑप्शन जो हैं वो ये हैं, methyl paraben, butyl paraben, phenol या फिर मैग्नीशियम स्टीरेट। तो क्या पूछा गया दोस्तों कि इनमें से कौन सा प्रिजर्वेटिव नहीं है। तो दोस्तों जो करेक्ट आंसर है वो है मैग्नीशियम स्टीरेट। ये प्रिजर्वेटिव का एग्जाम्पल नहीं है, बाकी ये सभी प्रिजर्वेटिव होते हैं, methyl paraben, butyl paraben, phenol, ये सभी प्रिजर्वेटिव्स हैं, बस ये वाला नहीं होता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या है, option D, magnesium stearate. Next question है 25। दोस्तों अगर आपको ये क्वेश्चन और उनके आंसर और साथ में उसके एक्सप्लेनेशन समझ में आ रहे हैं तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा देखते रहिए, बीच में स्किप मत कीजिएगा। आप ही लोगों के लिए ये सारे मैं जो है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करता हूँ। और इस वीडियो को अगर ज़रा भी समझ में आ रहा है तो अभी लाइक भी कर दीजिए। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें, question number 25, layers of epidermis. Epidermis जो है वो उसकी लेयर कौन-कौन सी होती हैं इनमें से, या कौन सी होती है। जैसे पहला ऑप्शन है stratum basale and stratum spinosum, दूसरा है option B stratum granulosum और स्ट्रेटम कॉर्नियम, तीसरा है बोथ ए एंड बी और चौथा है नन ऑफ द अबव। तो दोस्तों इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो है बोथ ए एंड बी, मतलब ऑप्शन सी सही है, क्योंकि एपिडर्मिस की ये सभी लेयर्स होती हैं, stratum basale, stratum spinosum, stratum granulosum और स्ट्रेटम कॉर्नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। 26 क्वेश्चन है common problem associated with teeth and gums. तो टीथ और गम्स के साथ में इनमें से कौन सी कॉमन प्रॉब्लम एसोसिएट होती हैं, जैसे प्लेक एंड डेंटल कैरीज या tartar and bad breath, dental stains या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों ये सभी जितनी भी प्रॉब्लम है, चाहे वो ऑप्शन ए में, बी में, सी में, सब में दी गई हैं, ये सभी एसोसिएटेड होती हैं, मतलब ये सारी प्रॉब्लम दांत और मसूड़ों से ही रिलेटेड हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, all of the above, option D. Next question है 27। तो इसमें हम लोग बात करते हैं dry mouth is dental condition in which the level of saliva in the mouth is. अब जो मुंह सूखने की या जो ड्राई माउथ की जो प्रॉब्लम होती है वो एक डेंटल कंडीशन होती है जिसमें सलाइवा का लेवल जो है माउथ में क्या हो जाता है, घट जाता है, बढ़ जाता है। यही ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, क्या हो जाता है इनमें से, तो देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है। ऑप्शन ए है रिड्यूस्ड, घट जाता है सलाइवा का लेवल, या अमाउंट जो सलाइवा का है वो बढ़ जाता है, या रुक जाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ द अबव। दोस्तों कॉमन सी बात है कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, सलाइवा का जो लेवल है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, अमाउंट कम हो जाता है, इसी वजह से मुंह सूखने की प्रॉब्लम या ड्राई माउथ की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, reduced, option A. Next question है 28, इसमें पूछा गया है skin care product is categorised into following functional group. इनमें से जो स्किन केयर प्रोडक्ट हैं वो किस कैटेगरी में इनको कैटेगराइज किया गया है, जैसे drugs, option A, cosmetics, cosmeceuticals या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है all of the above, option D, क्योंकि जो स्किन केयर प्रोडक्ट्स होते हैं वो इनमें से सभी तरीके की कैटेगरीज में आते हैं, ड्रग्स के फॉर्म में भी, कॉस्मेटिक्स में भी और Cosmeceuticals में भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं हम लोग और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। 29 जो क्वेश्चन है वो है different surfactant are often combined in cleaners to maximise. जो अलग-अलग जो सर्फेक्टेंट्स होते हैं वो कंबाइन किए जाते हैं क्लीनर्स में मिनिमाइज करने के लिए, क्या कम करने के लिए, irritating potential of the cleaners.
जो क्लीनर्स का जो इरिटेटिंग पोटेंशियल होता है उसको कम करने के लिए, तो ये बात पूछी गई है। तो ये सही है या गलत है, मतलब ट्रू है या फॉल्स है, या फिर जो surfactant maximise the irritating potential of the cleaner, क्या सर्फेक्टेंट बढ़ा देते हैं इरिटेटिंग पोटेंशियल क्लीनर्स का, या फिर surfactant are not combined with cleaners. तो इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो है ट्रू। दोस्तों जो सर्फेक्टेंट्स होते हैं अलग-अलग तरीके के, वो क्लीनर के साथ मिलाए जाते हैं, इसीलिए कि उनका जो क्लीनर्स का इरिटेटिंग पोटेंशियल है या इरिटेटिंग इफेक्ट है वो कम किया जा सके। ये इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option A true. Next question है, इस क्वेश्चन में पूछा गया है surfactants are not combined with cleaners. Sorry, ये तो ऑप्शन था पिछले वाले का। क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है वो अपना है एग्जाम्पल ऑफ इमोलिएंट। तो इनमें से इमोलिएंट का एग्जाम्पल कौन सा है? Option A petrolatum and lanolin, या मिनरल ऑयल एंड सिरेमाइड्स, या फिर बोथ ए एंड बी, या फिर नन ऑफ द अबव. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बोथ ए एंड बी, क्योंकि ये दोनों ही ऊपर के ये जो एग्जाम्पल हैं वो इसी के हैं, एमोलिएंट्स के ही एग्जाम्पल हैं, पेट्रोलेटम और लेनोलिन और मिनरल ऑयल एंड सिरेमाइड्स। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option C, both A and B. Question number thirty one है, इसमें पूछा गया है a moisturising a moisturising product includes. Moisturising product में इनमें से क्या क्या होता है? देखिए ऑप्शन ए है मॉइस्चराइजर्स, बी है इमल्सीफायर सिस्टम, थर्ड है सी है वाटर एंड प्रिजर्वेटिव्स, या फिर ऑल ऑफ द अबव. तो जाहिर सी बात है कि इनमें जो है प्रिजर्वेटिव या सॉरी जो मॉइस्चराइजिंग प्रोडक्ट है इनमें ये सभी चीज़ें होती हैं, मॉइस्चराइज़र भी होता है, इमल्सीफायर सिस्टम भी होता है, वाटर और प्रिजर्वेटिव्स भी होते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन जो करेक्ट है वो है option D, all of the above. Question number thirty two है जिसमें पूछा गया है the most important naturally found structural element of intercellular lipids in S C which regulates body haemostasis is. तो अब इस क्वेश्चन में ऑप्शंस दिए गए हैं प्रोटीन्स, सेरेमाइड्स, ग्लूकोज या नन ऑफ द अबव. तो जो इंटरसेलुलर लिपिड्स होती हैं उसमें पूछा गया है कि जो structural element element natural structural element कौन सा पाया जाता है, प्रोटीन्स, सिरेमाइड्स, ग्लूकोज या नन ऑफ द अबव. तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो option B, ceramides. Next question है थर्टी थ्री जिसमें पूछा गया है antioxidant B H A stands for. तो दोस्तों ये शॉर्ट फॉर्म है एंटीऑक्सीडेंट का बी एच ए। तो इसका फुल फॉर्म पूछा गया क्या है इनमें से, butylated hydroxy amine, boron, hydroxyl alanine, एनिलीन या फिर ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सिल एनिसोल या फिर नन ऑफ द अबव। तो दोस्तों इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो है इसका C option, butylated hydroxy anisole. एक और मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे ये बी एच ए था, ऐसे ही एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो एंटीऑक्सीडेंट इस्तेमाल किया जाता है, ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टोलुइन इसका फुल फॉर्म होता है और इसका होता है ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी एनिसोल। तो ये जो है वो बहुत ही इफेक्टिव एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी, pharmacy के जो एग्जाम होते हैं उनमें ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इंक्लूडिंग जी पैट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं दोस्तों हम लोग। Question number 34, following are the examples of opacifying agent except. इनमें से जो है ओपेसिफाइंग एजेंट के एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं किसी एक को छोड़ के, जैसे titanium dioxide, ethylene glycol distearate, di calcium phosphate या फिर इथाइलिन ग्लाइकॉल मोनोस्टीरेट। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डाई कैल्शियम फॉस्फेट। मतलब ये जो डाई कैल्शियम फॉस्फेट है ऑप्शन सी ये सही है। क्यों? क्योंकि ये जो है वो ओपेसिफाइंग एजेंट, ये सभी ओपेसिफाइंग एजेंट होते हैं। इस सीरीज का ये वाला नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है question number 35, abrasive used in the formulation of toothpaste should have following properties. जो एब्रेसिव इस्तेमाल होते हैं टूथपेस्ट बनाने में, उनमें इनमें से कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज जो है वो होनी चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है particles should be spherical with no sharp edges, should not damage the gums, enamel and dentin, और should remove debris and residual surface stains. तो दोस्तों इसमें जो, जो टूथपेस्ट फॉर्मुलेशन होती हैं उसमें जो एब्रेसिव इस्तेमाल किए जाते हैं, जाहिर सी बात है उसमें ये सभी क्वालिटीज़ होनी चाहिए, क्योंकि ये सभी ज़रूरी हैं हमारे टीथ को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको क्लीन करने के लिए, और बाकी जो एसोसिएटेड टीथ और गम से जो प्रॉब्लम एसोसिएटेड होती हैं उनको भी कवर करने के लिए। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव. तो इसका जो करेक्ट आंसर है option D, all of the above. तो ये सभी क्वालिटीज होनी चाहिए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं कर पाया है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर, और उसके बगल में एक छोटी सी घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए, जिससे आपको आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, कमेंट में मुझे बताइएगा कि इसमें से जो है क्वेश्चन नंबर जो 26 था उसका आंसर क्या होना चाहिए। अगर आपने ध्यान से देखा है उसका क्या आंसर सही है, और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने क्लासमेट्स के साथ में। और thank you for your support and thanks for watching this video. मिलता हूं आपसे इसी के नेक्स्ट सीरीज़ में जो कि होगा MCQ नंबर 4, जिसमें हम लोग नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन कवर करेंगे 36 से लेके और जो है आपका 50 क्वेश्चंस तक हम लोग कवर करेंगे। तो thanks for watching this video.